Hello guys and welcome back to my channel. So मेरा नाम है Surbhi और मैं Germany से रिलेटेड, यूरोप से रिलेटेड वीडियोस बनाती हूँ, आप लोगों की हेल्प करती हूँ ताकि आप यहाँ पर मूव हो पाओ, यूरोप में मूव हो पाओ। अगर सब्सक्राइब नहीं करा है चैनल को तो सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि टाइम टू टाइम हम आप लोगों को बहुत सारी इन्फॉर्मेशन अपडेट देते रहते हैं, जिससे कि अगर आपकी ड्रीम कंट्री यूरोप में से कोई है तो आप यहाँ पर आ सको। तो बिना कुछ टाइम वेस्ट करे ये वीडियो स्टार्ट करते हैं, जो कि है 2024 में Germany के क्या बिग अपडेट है जो कि आपको हेल्प करेगा बेसिकली यहाँ पर मूव करने के लिए। सेकेंडली, अगर आप ऑलरेडी रह रहे हो तो आपको पता चलेगा कि कैसे जर्मन गवर्नमेंट जो है वो हम लोगों के लिए ईजी कर रही है यहाँ पर Germany में रहना। अब हम सबसे पहले बात करते हैं फ्रॉम द बेसिक कि क्यों यहाँ पर बोला जाता है कि स्किल लेबर की रिक्वायरमेंट है या लोग नहीं हैं यहाँ पर काम करने के लिए Germany में। ये एकदम बिल्कुल सही बात है। रीज़न ये है कि जितने भी लोग यहाँ पर ऑलरेडी जिस वैकेंसीज में हैं, जहाँ पर काम कर रहे हैं, वो अब रिटायरमेंट एज की तरफ जा रहे हैं। यहाँ पर ओल्ड लोगों की जो जनसंख्या है वो बहुत ज़्यादा है देन यंग प्रोफेशंस। इस वजह से इनको जो वो वैकेंट पोजीशंस है वो फुलफिल करनी है। वो वैकेंट पोजीशंस को फुलफिल करने के लिए इन लोगों के पास यहाँ पर लोग नहीं हैं। यही रीज़न है कि ये लोग चाहते हैं कि दूसरी कंट्रीज़ के जो स्किल लोग हैं, जो यंग प्रोफेशंस हैं, वो यहाँ पर मूव कर सके, ताकि इनकी जो वैकेंट पोजीशंस जो होने वाली है या हो चुकी है उसमें वो लोग जो है वो फुलफिल कर सके। बेसिकली ऐसा कहा जाता है कि अभी के टाइम पे 2 मिलियन से भी ज़्यादा वैकेंट पोजीशन है। फ्यूचर में ये जो नंबर्स है तो ये 3 मिलियन से भी ज़्यादा होगा। इसका ये मतलब है कि काफ़ी सारे स्ट्रीम्स में जॉब वैकेंसीज होगी आप लोगों के लिए और मूव करने के बहुत सारे ऐसे तरीके होंगे जिससे आप मूव कर सकते हो। तो कुछ चीज़ें मैं इस वीडियो में आपसे बात करूंगी। बहुत बार मैं बात करती हूँ कि अभी जो जर्मन गवर्नमेंट है वो इमिग्रेशन फ्रेंडली लॉज जो है वो लाने लगी है। और हाँ, 2024 में लाइक लास्ट ईयर बहुत सारे ऐसे लॉज थे जो ड्राफ्ट स्टेज पे थे। काफ़ी इंटरेस्टिंग लॉज थे, काफ़ी इजी लॉज थे जो हमारी लाइफ इजी कर सके, जो ऑलरेडी हम लोग यहाँ पर रह रहे हैं और उन लोगों के लिए जो मूव करना चाह रहे हैं। उसी में से कुछ लॉज की हम बात करेंगे तो सबसे पहला लॉ जो है वो उन लोगों के लिए है जो Germany मूव करना चाहते हैं और उन्हें तुरंत के तुरंत मूव करना है और उनको एक चांस चाहिए। तो Chncenkarte करके, अपॉर्चुनिटी कार्ड करके एक जॉब सर्च वीज़ा जो है वो न्यू इंट्रोड्यूस किया है, जो कि बेसिकली पॉइंट्स, आपके जो भी पॉइंट्स होंगे डिफरेंट डिफरेंट एरियाज पे, उसके बेसिस पर आपको ये जो वीज़ा है वो मिलेगा। सबसे अच्छी बात इस वीज़ा की ये रहेगी कि आपको एक तो एक साल का टाइम मिलेगा और इस एक साल में आप कोई भी पार्ट टाइम जॉब्स जो है वो कर सकते हैं। मतलब पार्ट टाइम जॉब करके भी आप अर्न कर सकते हैं। एक साल का वीज़ा होगा और कुछ केसेस पर ये एक्सटेंड भी होगा। एक वीडियो बनाया है मैंने पूरा अपॉर्चुनिटी कार्ड करके, इवन अभी गुड न्यूज़ ये है कि opportunity card की एलिजिबिलिटी भी आप जो है उनके कैलकुलेटर पे चेक कर सकते हो। वो वीडियो ज़रूर देखना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर वो वीडियो है, वो आपको बेसिकली बताएगा कि कोई भी है स्किल सेट है आपकी, आप मूव कर सकते हो, आप अपनी एलिजिबिलिटी चेक कर सकते हो और उसके हिसाब से आप मूव कर सकते हो। तो ये थी फर्स्ट चीज़ जो कि जून 2024 में इंट्रोड्यूस होने वाला है, जिसके लिए आप अभी जो है वो एलिजिबिलिटी चेक कर सकते हो और बेसिकली आप जो है वो मूव कर सकते हो जॉब सर्च वीज़ा पे यहाँ पर। अब जो नेक्स्ट चीज़ है वो ये है, मैंने उसके ऊपर भी वीडियो बनाया है जो कि ऑफ कोर्स अभी बहुत जल्दी जो है वो अप्रूव हो जाएगा, ऑलमोस्ट सब कुछ हो गया है। वो ये है कि यहाँ पर जो आपको यहाँ की Chncenkarte लेनी है, अब वो आपको पाँच साल में मिल जाएगी Chncenkarte. और कुछ केसेस पे अगर आपकी लैंग्वेज अच्छी है C one C two level, तो वो तीन साल में आपको यहाँ की नेशनलिटी या यहाँ की Citizenship या यहाँ का पासपोर्ट जो है वो मिल जाएगा, जो कि एक बहुत ही अच्छा लॉ पास हुआ है, जो कि पहले एट इयर्स था, फाइव इयर्स तक था, अब जो है वो five years to three years हो गया है, जो काफ़ी अच्छी चीज़ है। प्लस हम लोगों के केस में तो ये चीज़ नहीं है पॉसिबल, लाइक डुअल नेशनैलिटी, कि अगर आपको जर्मन पासपोर्ट भी रखना है या दूसरी कंट्री का, अपनी खुद की कंट्री का भी पासपोर्ट रखना है, वो भी जो है लॉ पास हो गया है। तो ये भी काफ़ी अच्छा लॉ है, हमारे लिए नहीं है एलिजिबल, बट और भी बहुत सारी कंट्रीज़ हैं जिनके लिए ये एलिजिबल है। प्लस आपका जो चाइल्ड है उसको भी अपने आप ऑटोमेटिक बाय बर्थ जो है वो नेशनैलिटी मिल जाएगी अगर कोई भी पेरेंट्स जो है वो पाँच साल यहाँ पर रहा है। तो ये भी काफ़ी अच्छी चीज़ हो गई है Germany में, जो अभी तक नहीं थी, जो कि एक बहुत ही ज़्यादा इमिग्रेंट फ्रेंडली लॉ जो है वो आया है।
तो बाकी का वीडियो बनाने में अंदर आ गई हूँ क्योंकि काफ़ी ज़्यादा ठंड है, माइनस एट डिग्री, काफ़ी हार्ड ठंडे हो गए। तो अब मैं आपको नेक्स्ट रूल बताती हूँ जो इमिग्रेंट फ्रेंडली लॉ है, जिससे बेसिकली आपका हेल्प करेगा कि आप मूव कर सको Germany ईजिली। वो ये है कि Bluecard की सैलरी जो है वो डिक्रीज़ हो गई है। अगर आप स्टेम एरिया में हो तो पहले जो सैलरी थी वो थी forty five thousand six hundred euros per annum, जो कि अब डिक्रीज़ हो गई है thirty nine thousand six hundred euros. और अगर आप नॉन स्टेम एरियाज़ में हो तो उसकी सैलरी पहले थी forty eight thousand four hundred, जो कि अब डिक्रीज़ हो गई है forty three thousand eight hundred. That means यहाँ के जो रिक्रूटर है वो ईजिली आपको रिक्रूट कर पाएंगे, उनको आपको काफ़ी ज़्यादा सैलरी जो है वो पे नहीं करनी पड़ेगी। इससे काफ़ी अमाउंट ऑफ लोग जो है वो ईजिली मूव कर पाएंगे Bluecard Visa पे। और Bluecard Visa के बेनिफिट्स ये होते हैं कि आपको ईजिली जो है वो पीआर मिल जाता है। पीआर आपको 18 मंथ्स में मिल जाता है। कुछ अगर स्पेशल केसेस हैं तो आपको 13 मंथ्स में भी पीआर मिल जाता है अगर आपको सी वन सी टू आती है, C one C two language आती है।
तो इसका बहुत अच्छी बात है। प्लस आपको Chncenkarte मिलना भी बहुत ईजी हो जाता है Bluecard Visa में। सबसे अच्छी बात Bluecard Visa की ये है कि आपका स्पाउस जो है वो आपको ज्वाइन कर सकता है और स्पाउस जो है वो कोई भी जॉब कर सकता है या बिजनेस कर सकता है या कुछ भी कर सकते हैं यहाँ आने के बाद। तो Bluecard Visa में फैमिली रीयूनियन के लिए भी काफ़ी अच्छी चीज़ है और अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए सेटल होना है तो वो भी काफ़ी अच्छी चीज़ है। और Bluecard कैटेगरी में जो है वो काफ़ी न्यू एडिशंस हुए हैं, जैसे नर्सिंग में भी अब आपको Bluecard Visa मिल सकता है और भी बहुत सारे एरियाज जो स्क्रीन जो है वो मैं आपको डाल दूंगी ताकि आप प्रेफर कर सको। अब एक और एक एग्जाम्पल है जो कि Germany बहुत ज़्यादा स्टबन था जब एक्चुअली मैं आई थी फाइव इयर्स पहले, कि आपका जिस चीज़ में डिग्री है उसी में आपका एक्सपीरियंस होता है तो वही काउंट किया जाता है, ठीक है। बट अब ऐसा नहीं होगा। अगर आपकी डिग्री किसी और चीज़ में है और एक्सपीरियंस किसी और चीज़ में है तो आपके एक्सपीरियंस को जो है वो वेटेज दिया जाएगा और उसके बेसिस पर आपको यहाँ पर जॉब मिलेगी। या आपका एक्सपीरियंस अगर किसी Bluecard Visa की कैटेगरी फील्ड में है तो आपको Bluecard Visa मिलेगा, जो कि भी बहुत अच्छा इमिग्रेंट फ्रेंडली लॉ है कि अगर आपका स्किल सेट या एक्सपीरियंस किसी चीज़ में है और उसके बेसिस पर अगर आप यहाँ पर आना चाहते हैं तो वो अब पॉसिबल है, जो कि पॉसिबल नहीं था पहले। अब मेरा फेवरेट लॉ जो कि इमिग्रेंट फ्रेंडली लॉ मेरे को बहुत अच्छा लगा ये वाला लॉ, वो ये है कि अब 2024 में एक और पॉसिबिलिटी हो गई है कि आप अपने पेरेंट्स को भी जो है वो लॉन्ग टर्म पे बुला सकते हो। वो तो हमने देख ही लिया है कि अब जो पेरेंट्स है, अगर आपके पास पीआर या Citizenship है या आपके पास एक इनफ सैलरी है, क्योंकि Bluecard में एक इनफ सैलरी होती है जिससे आप अपने पेरेंट्स को स्पॉन्सर कर सको, तो एक लॉन्ग टर्म वीज़ा मिलने लगा है। एक्चुअली अभी थ्री मंथ्स ही पेरेंट्स यहाँ पर स्टे कर सकते हैं आपके, और उसके बाद उनको जाना पड़ता है। थ्री मंथ्स का कूलिंग टाइम होता है, फिर आता है, जो कि एक बहुत ही डिफ़िकल्ट प्रोसेस हो जाती है पेरेंट्स के लिए भी और जो लोग यहाँ पर रहते हैं उनको स्पॉन्सर करते हैं उनके लिए भी। बट अब जो है 2024 में ऐसा लॉ पास होने वाला है कि अगर कोई मार्च 2024 में यहाँ पर एंटर करेगा तो वो अपने पेरेंट्स को भी एज ए फैमिली रीयूनियन यहाँ पर बुला सकता है। तो ये भी एक बहुत अच्छा लॉ है, जो लोग नए लोग यहाँ पर मूव करना चाहते हैं उनके लिए काफ़ी ईजी हो जाएगा कि उनके पेरेंट्स भी जो है वो लॉन्ग टर्म यहाँ पर रह पाएंगे उनके साथ। वैसे तो वीज़ा मिलने लगा है, बट ये जो लॉन्ग टर्म फैमिली रीयूनियन का जो चीज़ है ये काफ़ी अच्छा लॉ है, अ, क्योंकि ऑफ कोर्स हमको घर वालों की याद आती है। वी डोंट वांट कि प्रोसेस जो है वो इतना ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो जाए पेरेंट्स के लिए भी, हमारे लिए भी। काफ़ी अच्छा लॉ है। आपको ये लॉ कैसा लगा? मुझे यकीन नहीं था कि इस तरीके का जर्मन गवर्नमेंट लॉ कभी लेके आ पाएगी, बट ये काफ़ी ज़्यादा फास्ट था। मेरा फेवरेट है वन ऑफ द। आपको कैसा लगा ये वाला लॉ वो भी कमेंट करना। एक चीज़ और मैंने आपको बताई थी Bluecard Visa पे। Bluecard Visa पे अगर आप लोग आते हैं तो यहाँ पर आप यूरोप में काम कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपको सिर्फ Germany में ही काम करना है, आप ऑल ओवर यूरोप में काम कर सकते हैं, 25 कंट्रीज से भी ज़्यादा यूरोपियन यूनियन के अंदर आती है। अब एक और बहुत अच्छी चीज़ हो गई जो मेरे टाइम पे काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्ट थी, वो था डिग्री रिकग्निशन। डिग्री रिकग्निशन के लिए यहाँ पर एक ऑर्गेनाइजेशन होती है जो बेसिकली बताती है कि आपकी डिग्री रिकग्नाइज्ड है या नहीं है। अगर नहीं होती रिकग्नाइज तो आपको कुछ उनको यूरोज़ देने होते हैं, अराउंड 200 250 यूरोज़, एंड then वो देखते हैं कि आपकी डिग्री, मतलब आपका पर्टिकुलर डिग्री जो है वो उस कैटेगरी में ऐड होगा या नहीं, जो कि अब नहीं होगा। तो आपने बहुत बार सुना होगा कि यहाँ पर ब्यूरोक्रेसी की वजह से बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी होती है, ये छोटी-छोटी चीज़ों की वजह से। तो अब नहीं होगा। अगर आपको 3 साल से ज़्यादा का एक्सपीरियंस है तो आपकी डिग्री को जो है वो वेटेज नहीं दिया जाएगा, जो काफ़ी अच्छी बात है। तो वो नहीं देखा जाएगा कि आपकी डिग्री रिकग्नाइज्ड है या नहीं है, या आप भाग रहे हो इन ऑर्गेनाइजेशन से पूछने के लिए, उधर उसके सर्टिफिकेट लगा रहे हो, उसका ट्रा-, ट्रांसलेशन कर रहे हो Germany में, जो मैंने खुद ने किया था, जो कि अब नहीं है, जबकि मुझे 3 साल से ज़्यादा का एक्सपीरियंस था। ऐसा कुछ तब होता तो मेरे लिए बहुत ज़्यादा ईजी होता जॉब सर्च करना, बट अब ऐसा है तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी न्यूज़ है उन लोगों के लिए जो स्पाउस यहाँ पर ज्वाइन कर रहे हैं अपने पार्टनर्स को, या फिर वो लोग जो ऑलरेडी मूव करना चाहते हैं, जैसे opportunity card Chancenkarte के थ्रू या job search, normal job search visa के थ्रू। लास्ट जो है वो स्टूडेंट्स के लिए है। तो स्टूडेंट्स के लिए भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे इमिग्रेंट फ्रेंडली लॉज आए हैं। तो सबसे पहली चीज़ ये हो गई है कि अब आपका जो मिनिमम पेज है या मिनिमम पर आवर का जो वेज है वो इंक्रीज़ हो गया है। पहले ये 12 यूरो पर आवर था, जो कि इंक्रीज़ हो गया है अब 12.41 euros per hour. That means अब आप मिनी जॉब में ज़्यादा कमा सकते हैं। पहले आप कमाते थे अराउंड 520 यूरोस, अब आप कमा सकते हैं 538 यूरोस पर मंथ, जो कि टैक्स फ्री होता है। और इसका पूरा वीडियो हमने ऑलरेडी बना रखा है, जिसकी लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में है। उसके अलावा पहले आप अलाउड थे 120 फुल डेज एंड 240 हाफ डेज काम करने के लिए, तो अब वो इंक्रीज हो गया है to 140 full days and 220 half days. That means अब आप ज़्यादा अर्न कर सकते हो। तो ये भी काफ़ी अच्छी गुड न्यूज़ है स्टूडेंट्स के लिए जो यहाँ पर आने वाले हैं इस ईयर 2024 में। तो ये सारे थे इमिग्रेंट फ्रेंडली लॉज या 2024 का बेसिकली अपडेट कि 2024 में क्या-क्या अच्छी चीज़ें होने वाली हैं और क्या-क्या चांसेस आप लोगों के लिए हैं मूव करने के लिए। तो बेसिकली मैंने आपको पूरी एक रिपोर्ट दे दी। होप दिस हेल्प्स. अगर आपको वीडियोस हेल्प कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करे बिना मत जाना, लाइक करना, और इन सब इमिग्रेंट फ्रेंडली लॉज में से आपको सबसे अच्छा लॉ कौन सा लगा वो मुझे बताना। मेरा मैंने आपको बता दिया कि पेरेंट्स रीयूनियन जो है वो one of my favourite law है, प्लस Bluecard Visa की जो सैलरी डिक्रीज़ हो गई वो भी, क्योंकि उससे काफ़ी ज़्यादा लोग जो है वो मूव कर पाएंगे इंडिया से। बाकी अभी के लिए इतना ही, हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Do not forget to like, share and subscribe. Bye bye.